हेलो व्यूअर्स, नमस्कार। मेरा नाम है डॉक्टर श्रीधर और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे विस्कोसिटी ऑफ सीमन, यानी कि सीमन के गाढ़ेपन के बारे में कि सीमन का गाढ़ापन या पतलापन हमारी सेक्सुअलिटी को, हमारी सेक्सुअल लाइफ को किस तरह से प्रभावित करता है। बहुत से पेशेंट हमें हिस्ट्री देते समय एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो बहुत बहुत स्ट्रेसफुली पूछते हैं, बहुत ज़ोर दे के पूछते हैं कि हमारा सीमन जो है पहले से बहुत ज़्यादा पतला हो गया है, जिसकी वजह से हमें erectile dysfunction, premature ejaculation, poor erection और इसके अलावा हमारी बॉडी के ऊपर भी बहुत से जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो हमें नज़र आने शुरू हो गए हैं। तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि सीमन का या वीरज का जो गाढ़ापन या पतलापन है वो हमारे शरीर को या हमारी सेक्सुअलिटी को किस तरह से प्रभावित करता है। तो मैं इसको पॉइंट्स के रूप में डिस्कस करूंगा। जो सबसे पहला पॉइंट है, फर्स्ट पॉइंट है, वो है कि अगर आपने प्रेगनेंसी इंड्यूस नहीं करनी तो जो वीरज है इसको मल के रूप में देखना चाहिए। ये एक वेस्ट ऑफ द बॉडी है। हमारे शरीर के अंदर सात धातुएं होती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, मज्जा, अस्थि और शुक्र। जो हम खाते हैं उसका रस बनता है, रस से रक्त, रक्त से मांस, मांस से मेद, मेद से मज्जा, मज्जा से अस्थि और अस्थि से शुक्र की उत्पत्ति होती है। एक आठवीं धातु का भी आयुर्वेद में वर्णन है जिसे हम ओज कहते हैं। वो इन सातों धातुओं का निचोड़ होता है और आम तौर पर जो लेमैन है या जो आम पेशेंट्स हैं वो इस शुक्र को ओज समझ लेते हैं, जिसकी वजह से उनको ये लगता है कि हमारे शरीर की जो ओज है वो अगर पतली है या अगर थोड़ी सी वो उसकी कंसिस्टेंसी बनावट जो है थिक है या गाढ़ी है तो हमारे शरीर की इम्यूनिटी अच्छी है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये आपको अपने मन से बिल्कुल वहम निकाल दें कि वीरज का गाढ़ापन या पतलापन आपके शरीर के ऊपर किसी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट क्रिएट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि वीरज की जो विस्कोसिटी है वो मेनली, वैसे तो उसके लिए बहुत से फैक्टर्स हैं जिससे वीरज जो है पतला या गाढ़ा या थिक निकलता है, मगर मेनली जो हमारी प्रैक्टिस में देखे जाते हैं वो तीन मेजर कॉज हैं। इनमें सबसे पहला कारण है पीरियड ऑफ एब्स्टिनेंस, यानी कि कितने दिन के बाद आपने जो वीरज है उसको इजैकुलेट किया है या निकाला है। अगर आपने जो सेक्सुअल इंटरकोर्स है वो आप हफ्ते दस दिन के बाद करते हैं तो आपका वीरज जो है वो गाढ़ा निकलेगा या आप थिक निकलेगा या उसकी विस्कोसिटी जो है वो थिक होगी। अगर आप एक दो दिन छोड़ के या डेली जो है अपने वीरज को एजैकुलेट करते हैं तो जो वीरज की विस्कोसिटी या उसका बनावट होगी वो थिन होगी, पतला होगा। तो ये नॉर्मल है, ये एबनॉर्मल नहीं है।
सेकंड फैक्टर है इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलेशन, यानी कि आपको इंटरकोर्स या आपको मास्टरबेशन के दरमियान कितना मज़ा आया, कितना प्लेजर फील आपने किया। अगर आपकी इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलेशन, आपकी जो प्लेजर है वो बहुत ज़्यादा डीप है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, तो फिर आपका जो वीरज है वो काफ़ी थिक होगा। और अगर आपकी इंटेंसिटी ऑफ स्टिमुलेशन जो है वो कम है तो वीरज आपका काफ़ी पतला या थिन हो सकता है, तो ये भी नॉर्मल है। थर्ड है age. As the man grows older the consistency of semen becomes thin. जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है आपका सीमन जो है वो थोड़ा पतला होता जाता है, मगर इसका आपकी सेक्सुअलिटी के साथ कोई दूर नज़दीक का भी लेना देना नहीं है। इसलिए अगर आपकी कंसिस्टेंसी जो है वो थिन है तो आप इसके बारे में या तो अपने डॉक्टर से या मेरे से एक सलाह कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर आप ये वेरीफाई करना चाहते हैं कि मेरा जो सीमन है वो नॉर्मली थिन है या उसको थिक होना चाहिए, तो इसके लिए आप एक सिंपल टेस्ट करवा के देख सकते हैं जो 100-200 रुपए के अंदर अंदर हो सकता है। उसमें क्या है कि आप 3 दिन का गैप डाल के अपना सीमन एनालिसिस किसी भी अच्छी लैब से करवा लें। जब आप सीमन एनालिसिस करवाओगे तो उसके अंदर एक क्लॉज होती है, उसके अंदर एक कॉलम होता है जिसमें लिखा होता है time of liquefaction. Time of liquefaction जो है वो एक नॉर्मल पर्सन में 15 मिनट से लेके 60 मिनट तक होना चाहिए। अगर आपका सीमन का जो टाइम ऑफ लिक्विफिकेशन है वो 15 मिनट से लेके 60 मिनट के अंदर अंदर है तो इसका मतलब आपका जो सीमन है वो बिल्कुल नॉर्मली थिक है या थिन है। इसके लिए आपको किसी टेस्ट की, किसी दवाई की, किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। मगर अगर आपका सीमन जो है 15 मिनट से कम टाइम में लिक्विफाई हो जाता है तो इसका मतलब आपका जो सीमन है वो एबनॉर्मली थिन है, उसके लिए आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। तो उसके लिए मैं इस वीडियो के एंड में या अंत में मैं आपको एक योग बता दूंगा जिससे आपका सीमन जो है वो थिक हो सकता है या उसकी विस्कोसिटी जो है वो इंक्रीज हो सकती है। कुछ एक लोगों में देखा गया है कि जिन लोगों का जो सीमन होता है वो एक्स्ट्रा थिक होता है, यानी कि उनका टाइम ऑफ लिक्विफिकेशन जो है वो 60 मिनट से भी ज़्यादा हो जाता है, तो ये लोग नॉर्मली जो है बच्चा पैदा करने के कई बार काबिल नहीं होते और ये मान लो ये इनफर्टिलिटी का एक मेन कॉज है और कई बार ये नेक्रोस्पर्मिया का भी एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। अगर मैं आपको लेमैन भाषा में समझाऊं तो जो सीमन है इसके अंदर मेनली स्पर्म जो है वो इजैकुलेट किए जाते हैं और स्पर्म्स को रैप करने के लिए या उनको एक जो रैपिंग मीडिया है या उनको एक कवर करने वाला मीडिया या उनको एक बाउंड करने वाला या उसको एक पैक करने वाला जो मटेरियल है उसमें आता है सेमिनल फ्लूइड, प्रोस्टेटिक फ्लूइड और काउपर ग्लैंड या वल्वोयूरेथ्रल ग्लैंड का फ्लूइड, ये सारे जो है इस स्पर्म को प्रिजर्व करते हैं, उनको न्यूट्रिएट करते हैं और इजैकुलेशन के बाद जैसे जैसे ये वीर्य जो है वो लिक्विफाई होता जाता है, स्पर्म उसमें से निकल के जो औरत की जो वजाइना है उसके अंदर एंटर करना शुरू करते हैं या उसके अंदर भागना शुरू कर देते हैं ताकि वो कंसीव कर सके, जो फीमेल का एग है उसको वो कैच कर सकें या उसको प्रेगनेंसी इंड्यूस कर सकें। तो इसलिए अगर आपका वीर्य जो है पतला होगा तो ये स्पर्म जो है जल्दी से निकल के, जल्दी से उस वीर्य में से बाहर निकल के लिक्विफाई होते ही ये तैरना शुरू कर देंगे या ये मूवमेंट शुरू कर देंगे। अगर आपका सीमन जो है एक्स्ट्रा थिक होगा तो ये स्पर्म जो है ये अंदर ही काफ़ी देर तक रहने के कारण अंदर इनको ये डेड हो जाएंगे या ये मर जाएंगे। इसलिए इसको नेक्रोस्पर्मिया का एक कारण भी माना जाता है कि जिन लोगों का वीर्य जो है ज़्यादा एक्स्ट्रा थिक है या बहुत ज़्यादा गाढ़ा है उन लोगों में नेक्रोस्पर्मिया या इनफर्टिलिटी की जो प्रॉब्लम है वो मेनली कई बार देखी जाती है। तो मैं यहाँ पर ये बताऊंगा कि अगर आपको इसके बारे में कोई भी सलाह लेनी हो तो आप अपने क्वालिफाइड डॉक्टर से बात कर सकते हैं या मेरे से भी बात करके पूछ सकते हैं। अब अंत में मैं आप, आपको एक योग बताऊंगा। अगर आपका वीर्य जो है वो एक्स्ट्रा थिन है, मतलब अब नॉर्मली थिन है, तो उसके लिए आयुर्वेद में अश्वगंधा, कौच बीज, विदारी कंद, विदारा, ताल मखाना, मखाना, शिलाजीत, सफ़ेद मूसली और कौच बीज, ये द्रव्य जो है वीरज को गाढ़ा करने के काम आते हैं। सिंपली अगर आप चाहो तो बाज़ार से एक फुल मखाना मिल जाता है। दस मखाने रोज़ आप दूध के साथ रात को खाने शुरू कर दो तो उससे भी आपका वीर्य जो है वो गाढ़ा या थिक होना शुरू हो जाएगा। अगर आप इन द्रव्यों का प्रयोग किसी कारणवश नहीं कर सकते या आपको कोई प्रॉब्लम है तो फिर आप एक मार्केट में शास्त्रीय योग यानी कि आयुर्वेद का जो योग है वो मार्केट में अवेलेबल है, जिसका नाम है धातु पौष्टिक चूर्ण। ये आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, डाबर, झंडू, बैद्यनाथ, सारी कंपनियों का आता है। आप धातु पौष्टिक चूर्ण का आधा या एक चम्मच रात को सोते टाइम या दिन में दो बार भी अपने डॉक्टर वैद्य हकीम की सलाह के अनुसार यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप जो जिस दूध के साथ आप इस धातु पौष्टिक चूर्ण का इस्तेमाल करोगे या उसको सेवन करोगे तो उसमें थोड़ी मिश्री डाल सकते हैं, तो इससे आपका जो वीरज है वो डे टू डे गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि मेरे आने वाले नॉलेजेबल वीडियोस आपको आसानी से मिल सके। जय हिंद, जय भारत, सर्वे संतु निरामय।